व gj nun कश्मीर के 12 मुला से बड़ी चानकारी मिल रही है, जहां सुरक्षा बलों की आतंकों के साथ मुड़ेड हो रही हैönे घेंञे की तयारी की जा रही है और सर्च ऑपरेशन लगतार चल रहा है फिलहाल एंकाउंटर हो रहा है दोलों तरफ से फारिंग हो रही है गोलियों की आवाज दूर तक्सुनी जा सकती है बारा मुला में इस प्रक्षा बलू की आतंकियों के साथ मुड़े एक के बाद एक लगतार जो घटनाएं बढ़ती सत्रक्षा बलू के साथ मुढब हो रही है कि आतंकिवादी यहां हो सकते हैं अजय जान्डियाल सीनर को लीग हमारे साथ मुद है अजय बारा मुला में इस फक्ट गश्या पूरे तरीके से सतर हैं ताकि किसी भी तरीके से आतंकियों के तरीके से लगातार के श्मीर में आतंकी इस तरह की घटाओं को अंजाम देने के प्रयास करें जरस्तर आतंकी और फाकिस्तार पर पाकिस्तां बखलाया हुआ है लगातार शांक्री आतंकी जटाओं का लगाता डिक्लाइं होना और उसके साथ चुनाब जोबने हैं लोग सवा के उसमें बंबर बोटिंग होना ये पाकिस्तान को दर्सक रास नहीं आ रहा हूँ दूसरी तरफ देखिए जमुषपीर में शांपी और पाकिस्तान में प्योके में हलात जो है लगतार जो है नहीदा बने हुए हैं वहाँ पर लग लुकमरी से परशान है परदर्शन हो रहे हैं ऐसे में पाकिस्तान की कबज़ेवले किश्पीर की खबरें देश तक दुनिया तक ना पहुंचे और जमुषपीर पे बवाल के खबरें पहुंचे इसी इसको पाकिस्तान करना चाहता है मगर सुरक्षाबाल सतर्क है और कठवा सांबा बॉटर से दो संदिधों को पकड़ा गया है रांग कोट में सेना का बड़ा सार्च उपरेशन इसवक चल रहा है दो संदिध पकड़े गए हैं लगतार आतंक की हमलों के बाद सेना का सार्च उपरेशन यहां जारी है पूरे इलाके को सेना ने घेर रखा है इसलोक्षाबल बहुत एक्टिव हैं और इसलिए एक एक आतंकबादी को चुन-चुन कर धेर किया जा रहा है अजय हमारे साथ तगतार जुड़े हैं अजय इससे पहले डोडा में अजय है एक एक से तालिस शिंकर एक वेक्टि भाग गया था उसे भी पकड़ा गया है दो संदिक धप यहां से ग्रफतार हुए हैं अब उनसे पुछतार होगी अब लोकल सपोर्ट जो मिल रहा है खाथ पानी कहां से दिया जा रहा है कि यह भी काय जा रहा है कि कुछ जमक्स्भी में सकریए हैं उनके यहां पर कोई नवर कोई कान्टक्ट जो है उनकी मदद से आतंकी सरवाइब करते हैं जंगल में बहταंग निवह कर ने से लहा होई है तो उसी के आतलाज में लगता सुप्स्राइजनसियां रगी हुई हैं और कोशिट ये की जा रही है कि किसी भी तरीके से सबसे पहले उन्हें पर मैंकेल कसी जाए जो आतंकियों को मदद देते हैं हमने देखा कि पूंस राजोरी में जो आतंकी हमले हुए उसमें जो आतंकी हमले करने वाले थे वो जंगल में चलेगे और उसके बाद कहीं न कहीं उनका सर्वाइबल तभी मुम्किन है जब वहां उनको कोई लोकल सपोर्ट मिल रही है तो ऐसे में वहां पर लगातार उपरे जा गया था जब आतंकी नेटवर्क है उसको पूरा उपार उपार तेंका जा सके आप देखें तो कुछ दिनों में जो अपर धन मंत्री से लेकर ग्रह मंत्री और फिर यहां पर जो अल्जी परशासन द्वारा जो मीटिंग्स कुई हैं उसके साफ कर दिया गया है कि आतंक जाता है तो उसके अगलाब कड़ी करवाई की जानी चाहिए कुछ चीज को लेता पुरा अमल के जा रहा है ताकि जम्न कुछनी में शांती बनी रहे हैं चलिए जब बहुत धन्यवाद आप नजर बनाये रखें हम लगतार आपसे आगे अपडेट लेते रहें कि फिलाल आ आपका बहुत बहुत शूपी